असलाम वालेकूम और विल्कम बैक कैसी है मेरी प्यारी यूट्यूब की फैमिली उमीद है सब ठीक होंगे खुश होंगे हम भी अलहमदुलिले ठीक हैं अच्छे कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों के साथ दावत वाला व्लाग शेयर किया था उसमें मैंने जर्दा बनाया तो सबसे पहले मैं आपको बताओं मैं चावल ले रही हूं दो ग्लास मैं चावल लोगी बास मती राइस हैं मैं आपको इसलिए बतारू तांके फिर बाद में बहुत से कृस्चिन आते हैं कि आपने राइस कौन से लिए थे तो मैंने आपको दिखा दिए हैं कि मैंने बास तो ये इतना ही ताइम मैने चावल वाश करके रखेऊ यह फूरसे पानी ना पानी को नहीं आपu रखे यह ओं स्वर्य जैसे फाला जो यहां इस्वाड़ द्रूस सब्सक्राइद रखे जावल मैंने दु लूंगी यहाँ पर देखें जब चावलो में एक करनी रह चाएगी जैसे बिर्याणी वाले चावल होते हैं वैसे तो मैं इन्हें जो चावल तो मैंने चावल के रख लिए लेकिन पहले मैं दूसरी चीज़े त्यार करके रखूंगी फिर चावलों का जो नक्स टैप होगा वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी यहां पर मैंने रेड कलर जो था वो लिया एक चुटकी एक चुटकी ही मैं इसमें येलो कल अपिर गोले चारे ढालता है पिर जब हो मरे कर आई तो मैंने उसमेहे न 따라 को से बनाएं चावल करती है फिर येलो कलर णे करते हैं लेके मुझेना जैदा नुच्छोक था कि मैं रंग परंग चावल बनाऊं मुझे इतने ज़यदा अफसान्दा उ इसलिए मैंने फिर आस अ मैं बाटर में बनाती नहीं लेकिन आप इसकी जगा ओएल भी यूज कर सकते हैं बटर थोड़ा सा मेल्ट वे अभी आप देख रहे हैं थोड़ा सा जो है वो मेल्ट नहीं हुआ लेकिन मैंने उसमें चीनी जो थी वो आइड कर दिया अब चीनी को मैं बस थोड़ी देर यहां पर करूंगी जैसे मुझे लगेगा कि थोड़ी चीज़ें मिक्स होने लगी हैं बटर और चीनी मै अब आपने चार जावल बनाने हैं तो फिर जाएर आप एक ग्लास उसमें दूड़ एड करेंगे और दो ग्लास चीनी थीक है अब अपना हिसाब इसके अकार्डिंग जो आप देख लीजिएगा यहां पर जो चावल मैंने बॉल किये थे यह मैं इसमें आड कर दूंगी अ सारी चीज़े मायने मायने सेम टाइम आप लगों के सामने डाल दीए इसमें ठीक है अब यह जो चावल मैंने बॉल किये थे यह मैं अच्छे से चैस यह मिक्स कर दूंगी जितना भी उचीर्र brush add करऊंगी फिर रेड और यलो जो जितने किलर आप लोगों ने डर करने हैं वो कर लें अच्छा कुछ लोगों को ना कलर बिल्कुल हलके हलके अपसान दोते हैं इसमें लेकिन मुझे ना मुझे अच्छा लगता है के सारे मुफ्तलिफ कलर जो हैं रेड यलो और ग्रीन कलर ज जिसमें हम रोटी पगार आपको पता रखते हैं, वो भी आप यूज कर सकते हैं, और आप इसे दम दे दे, दम मैं दे बिलकुल slow आंच यहां पे, तो बिलकुल slow मैंने कर दे थी, और 15 मिंट के लिए मैंने इसे दम दिया था, ठीक है, अब 15 मिंट के बाद मैंने दम आप लोगों के सामने ही मैं से उपन करूँगी, यहां पे यह देखें, बड़े ही मज़े के चावल यह त्यार होते हैं, हम तो इन्हें मीठे चावल बोलते हैं, सीधी सी जबात हैं, कुछ लोग जाहर है मतंजन मगारा, ऐसे बोल लेते हैं, लेकिन हम मीठे चावल कहते हैं, तो अब मैं आपको लोगों को नहीं दिखाती हूँ, जरा भी कोई एक दाना किसी दूसरे दाने के साथ जुड़ा नहीं था, बिल्कुल खिले हुए चावल बने थे, और बहुत ही टेस्ट भी बहुत मज़ेका था, और जो चीनी है वो भी बिल्कुल मुनास्ब मिकदार में थी, आपको पता है बहुत ज़्यादा चीनी हो जाए, बहुत ज़्यादा मीठी हो जाएं, फिर भी मज़ा नहीं आता, इसलिए जो मैंने आपको हिसाब बताया, अगर आप इसी से बनाएंगे तो आपके चावल बहुत ही मज़ेके बनेंगे, पहली बार यह आपके, मैं ग्रंटी देती हूँ, अच्छे बनेंगे, तो अगर पहली बार ना भी बने ना, दूसरी बार जरूर ट्राइ करना है, वैसे पहली बार यह अच्छे बन जागे, अगर आप बिल्कुल मेरी जो रस्पी यह फालो करेंगे, अच्छा जी, यहाँ पे मैंने आपको प्लेट में निकाल के भी दिखा दियें, कि यह कितने ही मज़े के बने थे, अब आपने यह रस्पी जरूर ट्राइ करनी है, और फिर मुझे उक्मेंट करके बताना है कि आपको कैसी लगी, अपना बहुत साहिया रखिएगा, मैं आपसे मिलतू हूँ एक नए व्लाग में, लाहाफीज,